कि जब एक दलित अपनी जाति नहीं बदल सकता, वो हमेशा दलित ही रहेगा, तो वो दलित अपना धर्म कैसे बदल सकता है? और उसको अगर कोई धर्म बदलने के लिए फोर्स कर रहा है तो एक गंभीर अपराध है। धर्मांतरण देश की एकता, हमारी राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए बहुत बड़ा खतरा है। मुगल भी यहाँ धर्मांतरण कराने ही आए थे, अंग्रेज भी धर्मांतरण कराने आए थे और आज भी धर्मांतरण जो कराया जा रहा है, इसलिए कहता हूँ धर्मांतरण कराने वालों पे सीधे सीधे एनएसए लगा देना चाहिए, नेशनल security एक्ट। कि जब एक दलित अपनी जाति नहीं बदल सकता, वो हमेशा दलित ही रहेगा, तो वो दलित अपना धर्म कैसे बदल सकता है? और उसको अगर कोई धर्म बदलने के लिए फोर्स कर रहा है तो एक गंभीर अपराध है। धर्मांतरण देश की एकता, हमारी राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए बहुत बड़ा खतरा है। मुगल भी यहाँ धर्मांतरण कराने ही आए थे, अंग्रेज भी धर्मांतरण कराने आए थे और आज भी धर्मांतरण जो कराया जा रहा है, इसलिए कहता हूँ धर्मांतरण कराने वालों पे सीधे सीधे एनएसए लगा देना चाहिए, नेशनल security एक्ट। धर्मांतरण हमारी देश की एकता अखंडता के लिए खतरा है, इसलिए धर्मांतरण कराने वालों पे यूएपीए लगाना चाहिए। धर्मांतरण सबसे बड़ा देशद्रोह है। मैं देशद्रोह इसलिए कह रहा हूँ कि भारतीयों को जो समता, समानता, समरसता को मानते हैं, जो संविधान में इक्वल लिखा हुआ है ना, equality, justice, liberty, fraternity, unity, national integration, उसको मानते हैं, उनको ऐसे विदेशी रिलीजन में कन्वर्ट करना जो संविधान के प्रियम्बल के गोल्डन गोल को मानता ही नहीं है, ऐसे रिलीजन में कन्वर्ट करना जो सबको एक समान नहीं मानता, महिला पुरुष को एक समान नहीं मानता, वसुधैव कुटुंबकम को एक समान नहीं मानता, सब एक समान है, एक नहीं, ऐसा नहीं मानता, उस रिलीजन में कन्वर्ट करना अपने आप में देशद्रोह है। धर्मांतरण एक ऑर्गेनाइज क्राइम है, कोई एक व्यक्ति नहीं करता, कई लोग मिलकर इसको करते हैं, इसलिए धर्मांतरण कराने वालों पे बाकायदा गैंगस्टर एक्ट लगना चाहिए, मकोका गुजकोका या जो भी जहाँ का है अपना कानून, दिल्ली में तो मकोका चलता है, इसलिए हमें मकोका लगना चाहिए। और धर्मांतरण को देशद्रोह पर देशद्रोह की धारा लगाना चाहिए, इससे बड़ा कोई देशद्रोह नहीं है। मेरा ये मानना है धर्मांतरण बहुत ही गंभीर मामला है, बहुत गंभीर मामला। अगर मैं ब्राह्मण हूँ, अपनी अपनी जाति नहीं बदल सकता तो मुझे अपना धर्म बदलने का भी अधिकार नहीं है। अगर मैं क्षत्रिय हूँ, अपना जाति नहीं बदल सकता तो मुझे अपनी अपना धर्म बदलने का अधिकार नहीं है। दलित को भी, जो हमेशा दलित ही रहेगा, अपनी अगर जाति नहीं बदल सकता तो उसको भी धर्म बदलने का अधिकार नहीं है। इसलिए धर्मांतरण को गंभीरता के साथ लेना चाहिए और धर्मांतरण कराने वाले लोगों पे और उनके मददगारों पे एनएसए, यूएपीए, वेजिंग वॉर और देशद्रोह और गैंगस्टर एक्ट लगाना चाहिए।
नहीं, जामिया का जहाँ तक सवाल है, जामिया प्रशासन खुद इसकी जांच कर रहा है, वो एफआईआर भी धर्मांतरण पे नहीं लिखी गई है, तो ऐसे में आ, ये नहीं कह सकते कि जो जामिया आ, कह रहा है कि वो अपने फायदे के लिए, अपने हित के लिए इस तरह की बातों को यूज कर रहे हैं।
उस देखिए, बड़ी सीधी सी बात है, जामिया के प्रोफेसर्स पे ही आरोप है और जामिया के प्रोफेसर खुद ही जांच कर रहे हैं, तो फिर वो जांच नहीं होगी। कायदे से पुलिस पुलिस ही उसकी निष्पक्ष जांच कर पाएगी, क्योंकि पहली बात तो जामिया को ऑलरेडी माइनॉरिटी यूनिवर्सिटी का दर्जा दे चुका है, जिनके ऊपर आरोप है वो खुद भी माइनॉरिटी कम्युनिटी के हैं, तो वो वहाँ पे सही जांच नहीं होगी। हाँ, अगर वास्तव में सच उगलवाना है तो जिन तीनों तीनों प्रोफेसर के ऊपर आरोप है उनका narco polygraph brain mapping test कर लीजिए, सब पता चल जाएगा कि वो खुद करा रहे थे या पीछे से कोई और संगठन है, वो तबलीगी जमात के इशारे पे conversion करा रहे हैं या देवबंद के इशारे पे conversion करा रहे हैं, वो सब निकल आएगा।
क्या सजा हो सकती है अगर ये सच पाई गई बातें तो इन तीन प्रोफेसरों को?
देखिए, अभी तो बड़ी सीधी सी बात है, डिपेंड करेगा कि क्या क्या आरोप इस पर लगाया जाता है। आ, मेरी जो पीआईएल चल रही है इसमें मैंने कहा था कि धर्मांतरण कराने वालों पर एनएसए लगाना चाहिए और सुप्रीम कोर्ट ने 2022 में उस पर ऑर्डर भी पास कर दिया था। उसके बाद यूपी गवर्नमेंट तो लगातार एनएसए लगा रही है। अब दिल्ली पुलिस लगाती है कि नहीं लगाती मुझे नहीं पता, लेकिन मेरा ये मानना है धर्मांतरण में अगर थोड़ी सी भी सच्चाई है तो इनके खिलाफ एनएसए यूएपीए लगाना चाहिए, तभी उससे सख्त संदेश जाएगा समाज में। और वैसे भी इनका तो बहुत ही गंभीर, ये कोई मुल्ला मौलवी नहीं है, बाकायदा प्रोफेसर है। अगर प्रोफेसर ऐसा काम कर रहे हैं यूनिवर्सिटी के अंदर जिनका मूल काम था वहाँ पढ़ाना लिखाना, वो अगर conversion करा रहे हैं तो इसकी भी जांच होनी चाहिए कि अब तक उन्होंने कितने बच्चों का ब्रेन वॉश किया। अगर वो वहाँ के एम्प्लाई का ब्रेन वॉश कर रहे हैं धर्मांतरण कराने के लिए, तो उन्होंने जामिया में कितने और, क्योंकि जामिया में हंड्रेड परसेंट मुस्लिम नहीं है, वहाँ गैर मुस्लिम भी पढ़ने जाते हैं, तो ऐसे जामिया में पढ़ने वाले, इनके संपर्क में आने वाले कितने बच्चे कन्वर्ट हो चुके हैं, इसकी भी जांच होनी चाहिए। कि जब एक दलित अपनी जाति नहीं बदल सकता, वो हमेशा दलित ही रहेगा, तो वो दलित अपना धर्म कैसे बदल सकता है? और उसको अगर कोई धर्म बदलने के लिए फोर्स कर रहा है तो एक गंभीर अपराध है। धर्मांतरण देश की एकता, हमारी राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए बहुत बड़ा खतरा है। मुगल भी यहाँ धर्मांतरण कराने ही आए थे, अंग्रेज भी धर्मांतरण कराने आए थे, और आज भी धर्मांतरण जो कराया जा रहा है, इसलिए कहता हूँ धर्मांतरण कराने वालों पे सीधे सीधे एनएसए लगा देना चाहिए, नेशनल security एक्ट। धर्मांतरण हमारी देश की एकता अखंडता के लिए खतरा है, इसलिए धर्मांतरण कराने वालों पे यूएपीए लगाना चाहिए। धर्मांतरण सबसे बड़ा देशद्रोह है। मैं देशद्रोह इसलिए कह रहा हूँ कि भारतीयों को जो समता, समानता, समरसता को मानते हैं, जो संविधान में इक्वल लिखा हुआ है ना, equality, justice, liberty, fraternity, unity, national integration, उसको मानते हैं, उनको ऐसे विदेशी रिलीजन में कन्वर्ट करना जो संविधान के प्रियम्बल के गोल्डन गोल को मानता ही नहीं है, ऐसे रिलीजन में कन्वर्ट करना जो सबको एक समान नहीं मानता, महिला पुरुष को एक समान नहीं मानता, वसुधैव कुटुंबकम को एक समान नहीं मानता, सब एक समान है, एक नहीं, ऐसा नहीं मानता, उस रिलीजन में कन्वर्ट करना अपने आप में देशद्रोह है। धर्मांतरण एक ऑर्गेनाइज क्राइम है, कोई एक व्यक्ति नहीं करता, कई लोग मिलकर इसको करते हैं, इसलिए धर्मांतरण कराने वालों पे बाकायदा गैंगस्टर एक्ट लगना चाहिए, मकोका, गुजकोका या जो भी जहाँ का है अपना कानून, दिल्ली में तो मकोका चलता है, इसलिए हमें मकोका लगना चाहिए। और धर्मांतरण को देशद्रोह पर देशद्रोह की धारा लगाना चाहिए, इससे बड़ा कोई देशद्रोह नहीं है। मेरा ये मानना है धर्मांतरण बहुत ही गंभीर मामला है, बहुत गंभीर मामला। अगर मैं ब्राह्मण हूँ, अपनी अपनी जाति नहीं बदल सकता तो मुझे अपना धर्म बदलने का भी अधिकार नहीं है। अगर मैं क्षत्रिय हूँ, अपना जाति नहीं बदल सकता तो मुझे अपनी अपना धर्म बदलने का अधिकार नहीं है। दलित को भी, जो हमेशा दलित ही रहेगा, अपनी अगर जाति नहीं बदल सकता तो उसको भी धर्म बदलने का अधिकार नहीं है। इसलिए धर्मांतरण को गंभीरता के साथ लेना चाहिए और धर्मांतरण कराने वाले लोगों पे और उनके मददगारों पे एनएसए, यूएपीए, वेजिंग वॉर, और देशद्रोह और गैंगस्टर एक्ट लगाना चाहिए।
नहीं, जामिया का जहाँ तक सवाल है, जामिया प्रशासन खुद इसकी जांच कर रहा है, वो एफआईआर भी धर्मांतरण पे नहीं लिखी गई है, तो ऐसे में आ, ये नहीं कह सकते कि जो जामिया कह रहा है कि वो अपने फायदे के लिए, अपने हित के लिए इस तरह की बातों को यूज कर रहे हैं।
उस देखिए, बड़ी सीधी सी बात है, जामिया के प्रोफेसर्स पे ही आरोप है और जामिया के प्रोफेसर खुद ही जांच कर रहे हैं, तो फिर वो जांच नहीं होगी। कायदे से पुलिस, पुलिस ही उसकी निष्पक्ष जांच कर पाएगी, क्योंकि पहली बात तो जामिया को ऑलरेडी माइनॉरिटी यूनिवर्सिटी का दर्जा दे चुका है, जिनके ऊपर आरोप है वो खुद ही माइनॉरिटी कम्युनिटी के हैं, तो वो वहाँ पे सही जांच नहीं होगी। हाँ, अगर वास्तव में सच उगलवाना है तो जिन तीनों, तीनों प्रोफेसर के ऊपर आरोप है उनका narco polygraph brain mapping test कर लीजिए, सब पता चल जाएगा कि वो खुद करा रहे थे या पीछे से कोई और संगठन है, वो तबलीगी जमात के इशारे पे conversion करा रहे हैं या देवबंद के इशारे पे conversion करा रहे हैं, वो सब निकल आएगा।
क्या सजा हो सकती है अगर ये सच पाई गई बातें तो इन तीन प्रोफेसरों को?
देखिए, अभी तो बड़ी सीधी सी बात है, डिपेंड करेगा कि क्या क्या आरोप इस पर लगाया जाता है। आ, मेरी जो पीआईएल चल रही है इसमें मैंने कहा था कि धर्मांतरण कराने वालों पे एनएसए लगाना चाहिए और सुप्रीम कोर्ट ने 2022 में उस पर ऑर्डर भी पास कर दिया था। उसके बाद यूपी गवर्नमेंट तो लगातार एनएसए लगा रही है। अब दिल्ली पुलिस लगाती है कि नहीं लगाती मुझे नहीं पता, लेकिन मेरा ये मानना है धर्मांतरण में अगर थोड़ी सी भी सच्चाई है तो इनके खिलाफ एनएसए यूएपीए लगाना चाहिए, तभी उससे एक सख्त संदेश जाएगा समाज में। और वैसे भी इनका तो बहुत ही गंभीर, ये कोई मुल्ला मौलवी नहीं है, बाकायदा प्रोफेसर है। अगर प्रोफेसर ऐसा काम कर रहे हैं यूनिवर्सिटी के अंदर जिनका मूल काम था वहाँ पढ़ाना लिखाना, वो अगर conversion करा रहे हैं तो इसकी भी जांच होनी चाहिए कि अब तक उन्होंने कितने बच्चों का ब्रेन वॉश किया। अगर वो वहाँ के एम्प्लाई का ब्रेन वॉश कर रहे हैं धर्मांतरण कराने के लिए, तो उन्होंने जामिया में कितने और, क्योंकि जामिया में हंड्रेड परसेंट मुस्लिम नहीं है, वहाँ गैर मुस्लिम भी पढ़ने जाते हैं, तो ऐसे जामिया में पढ़ने वाले, इनके संपर्क में आने वाले कितने बच्चे कन्वर्ट हो चुके हैं, इसकी भी जांच होनी चाहिए। कि जब एक दलित अपनी जाति नहीं बदल सकता, वो हमेशा दलित ही रहेगा, तो वो दलित अपना धर्म कैसे बदल सकता है? और उसको अगर कोई धर्म बदलने के लिए फोर्स कर रहा है तो एक गंभीर अपराध है। धर्मांतरण देश की एकता, हमारी राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए बहुत बड़ा खतरा है। मुगल भी यहाँ धर्मांतरण कराने ही आए थे, अंग्रेज भी धर्मांतरण कराने आए थे, और आज भी धर्मांतरण जो कराया जा रहा है, इसलिए कहता हूँ धर्मांतरण कराने वालों पे सीधे सीधे एनएसए लगा देना चाहिए, नेशनल security एक्ट। धर्मांतरण हमारी देश की एकता अखंडता के लिए खतरा है, इसलिए धर्मांतरण कराने वालों पे यूएपीए लगाना चाहिए। धर्मांतरण सबसे बड़ा देशद्रोह है। मैं देशद्रोह इसलिए कह रहा हूँ कि भारतीयों को जो समता, समानता, समरसता को मानते हैं, जो संविधान में इक्वल लिखा हुआ है ना, equality, justice, liberty, fraternity, unity, national integration, उसको मानते हैं, उनको ऐसे विदेशी रिलीजन में कन्वर्ट करना जो संविधान के प्रियम्बल के गोल्डन गोल को मानता ही नहीं है, ऐसे रिलीजन में कन्वर्ट करना जो सबको एक समान नहीं मानता, महिला पुरुष को एक समान नहीं मानता, वसुधैव कुटुंबकम को एक समान नहीं मानता, सब एक समान है, एक नहीं, ऐसा नहीं मानता। उस रिलीजन में कन्वर्ट करना अपने आप में देशद्रोह है। धर्मांतरण एक ऑर्गेनाइज क्राइम है, कोई एक व्यक्ति नहीं करता, कई लोग मिलकर इसको करते हैं, इसलिए धर्मांतरण कराने वालों पे बाकायदा गैंगस्टर एक्ट लगना चाहिए। मकोका, गुजकोका या जो भी जहाँ का है अपना कानून, दिल्ली में तो मकोका चलता है, इसलिए हमें मकोका लगना चाहिए। और धर्मांतरण को देशद्रोह पर देशद्रोह की धारा लगाना चाहिए, इससे बड़ा कोई देशद्रोह नहीं है। मेरा ये मानना है धर्मांतरण बहुत ही गंभीर मामला है, बहुत गंभीर मामला। अगर मैं ब्राह्मण हूँ, अपनी अपनी जाति नहीं बदल सकता तो मुझे अपना धर्म बदलने का भी अधिकार नहीं है। अगर मैं क्षत्रिय हूँ, अपना जाति नहीं बदल सकता तो मुझे अपनी, अपना धर्म बदलने का अधिकार नहीं है। दलित को भी, जो हमेशा दलित ही रहेगा, अपनी अगर जाति नहीं बदल सकता तो उसको भी धर्म बदलने का अधिकार नहीं है। इसलिए धर्मांतरण को गंभीरता के साथ लेना चाहिए और धर्मांतरण कराने वाले लोगों पे और उनके मददगारों पे एनएसए, यूएपीए, वेजिंग वॉर और देशद्रोह और गैंगस्टर एक्ट लगाना चाहिए।
नहीं, जामिया का जहाँ तक सवाल है, जामिया प्रशासन खुद इसकी जांच कर रहा है, वो एफआईआर भी धर्मांतरण पे नहीं लिखी गई है, तो ऐसे में आ, ये नहीं कह सकते कि जो जामिया कह रहा है कि वो अपने फायदे के लिए, अपने हित के लिए इस तरह की बातों को यूज कर रहे हैं।
उस देखिए, बड़ी सीधी सी बात है, जामिया के प्रोफेसर्स पे ही आरोप है और जामिया के प्रोफेसर खुद ही जांच कर रहे हैं, तो फिर वो जांच नहीं होगी। कायदे से पुलिस, पुलिस ही उसकी निष्पक्ष जांच कर पाएगी, क्योंकि पहली बात तो जामिया को ऑलरेडी माइनॉरिटी यूनिवर्सिटी का दर्जा दे चुका है, जिनके ऊपर आरोप है वो खुद ही माइनॉरिटी कम्युनिटी के हैं, तो वो वहाँ पे सही जांच नहीं होगी। हाँ, अगर वास्तव में सच उगलवाना है तो जिन तीनों, तीनों प्रोफेसर के ऊपर आरोप है उनका narco polygraph brain mapping test कर लीजिए, सब पता चल जाएगा कि वो खुद करा रहे थे या पीछे से कोई और संगठन है, वो तबलीगी जमात के इशारे पे conversion करा रहे हैं या देवबंद के इशारे पे conversion करा रहे हैं, वो सब निकल आएगा।
क्या सजा हो सकती है अगर ये सच पाई गई बातें तो इन तीन प्रोफेसरों को?
देखिए, अभी तो बड़ी सीधी सी बात है, डिपेंड करेगा कि क्या-क्या आरोप इस पर लगाया जाता है। आ, मेरी जो पीआईएल चल रही है इसमें मैंने कहा था कि धर्मांतरण कराने वालों पे एनएसए लगाना चाहिए और सुप्रीम कोर्ट ने 2022 में उस पर ऑर्डर भी पास कर दिया था। उसके बाद यूपी गवर्नमेंट तो लगातार एनएसए लगा रही है। अब दिल्ली पुलिस लगाती है कि नहीं लगाती मुझे नहीं पता, लेकिन मेरा ये मानना है धर्मांतरण में अगर थोड़ी सी भी सच्चाई है तो इनके खिलाफ एनएसए यूएपीए लगाना चाहिए, तभी उससे एक सख्त संदेश जाएगा समाज में। और वैसे भी इनका तो बहुत ही गंभीर, ये कोई मुल्ला मौलवी नहीं है, बाकायदा प्रोफेसर है। अगर प्रोफेसर ऐसा काम कर रहे हैं यूनिवर्सिटी के अंदर, जिनका मूल काम था वहाँ पढ़ाना लिखाना, वो अगर conversion करा रहे हैं तो इसकी भी जांच होनी चाहिए कि अब तक उन्होंने कितने बच्चों का ब्रेन वॉश किया। अगर वो वहाँ के एम्प्लाई का ब्रेन वॉश कर रहे हैं धर्मांतरण कराने के लिए, तो उन्होंने जामिया में कितने और, क्योंकि जामिया में हंड्रेड परसेंट मुस्लिम नहीं है, वहाँ गैर मुस्लिम भी पढ़ने जाते हैं, तो ऐसे जामिया में पढ़ने वाले, इनके संपर्क में आने वाले कितने बच्चे कन्वर्ट हो चुके हैं, इसकी भी जाँच होनी चाहिए।